Module 129 indirect assessment for PDSD. तो जब हम इनडायरेक्ट असेसमेंट की बात करते हैं तो we always discussed about the interviews, ठीक है। अब इंटरव्यूज़ की बात जब हम करते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हमने ये इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश करनी है कि जो बच्चा है उसकी जो फैमिली लाइफ है वो कैसी है, और जब इवेंट हुआ तो उसके बाद उसकी फैमिली लाइफ कैसी है, ठीक है, कि उसका जो सपोर्ट सिस्टम था वो कैसा रहा, या उस बच्चे ने उस इवेंट को रिपीटेडली तो एक्सपीरियंस नहीं किया और वो जो सारी चीज़ें थी वो घर में कितने लोगों को पता है, किस तरह की बातें जो हैं उस बच्चे ने फैमिली से कोई ऐसी बातें तो नहीं सुनी जिससे उसके और ज़्यादा वो साइकोलॉजिकल डिस्ट्रेस में चला गया हो। इसके साथ साथ ये भी देखना है कि बच्चे की जो डेवलपमेंटल हिस्ट्री है वो कैसी है, क्या वो डेवलपमेंटली नॉर्मल था, क्योंकि अक्सर ऐसा भी होता है कि ऐसे बच्चे जो कि थोड़े से डेवलपमेंटली इमेच्योर होते हैं, सर्टन टाइम उनका जो प्रॉब्लम होता है उनके साथ जो सेक्सुअल अब्यूज़ है वो थोड़े से ज़्यादा उनके इंसिडेंट रिपोर्ट भी होते हैं। इसी तरह जो बच्चे थोड़े से एकेडमिकली वीक होते हैं तो उनको साथ सर्टन टाइम फिज़िकल अब्यूज़ जो है वो ज़्यादा रिपोर्ट किया जाता है। I am talking in the cultural aspect, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं उनको फाइंड आउट करना फैमिली हिस्ट्री से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ ये भी देखना बहुत इम्पॉर्टेंट है कि बच्चा घर के अंदर चाहे उसके साथ नहीं हो रहा लेकिन उसके फैमिली मेम्बर्स में से किसी के साथ हो रहा है, तो क्या उसने उस तरह का कोई विटनेस तो नहीं किया कि उसके सिबलिंग्स को कोई बहुत ज़्यादा फिज़िकल अब्यूज़ किया जा रहा हो, वो तो उसने एक्सपीरियंस नहीं किया, या उसने कोई सेक्सुअल अब्यूज़ तो एक्सपीरियंस नहीं किया, या कोई सेक्सुअल अब्यूज़ को विटनेस तो नहीं किया। तो दिस इज़ समथिंग के जो कि बच्चों के साइकोलॉजी के ऊपर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है and we need to be very careful about taking that information. यहाँ पर एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है uh, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, that is about the confidentiality issue, that is about the sensitivity of issue. तो आप इसकी हिस्ट्री बिल्कुल उस तरह नहीं रिमोट वे में ले सकते जिस तरह आप बाकी चीज़ों में सर्टन uh, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप रिमोटली पूछ लेते हो। तो यहाँ पर जब भी कोई PDSD का केस आएगा, you need to be extra careful, you need to be extra sensitive towards that thing. तो आपने फैमिली के अंदर सम टाइम ऐसी पेरेंट्स uh, बातें जो होती हैं वो पेरेंट्स किसी और से नहीं करते। मोस्टली हमारे पास जो केसेस रिपोर्ट होते हैं।
उसमें मदर को पता होता है, इवन फैमिली में फादर को भी नहीं पता होता। तो आपको इस चीज़ का भी बहुत ध्यान रखना है कि जिस वक्त आप इंटरव्यू ले रहे हैं तो आप आ, कौन सी इंफॉर्मेशन किसके सामने डिस्क्लोज़ करेंगी और किसके सामने डिस्क्लोज़ नहीं करेंगी। सर्टन टाइम ये भी होता है कि जो बच्चे होते हैं वो इतना ज़्यादा खौफ ज़दा होते हैं कि वो अपनी फैमिली में भी किसी से ये बात शेयर नहीं कर पा रहे होते। तो ये बात आप उसकी फैमिली को भी बताने के लिए आपको उस बच्चे को कॉन्फिडेंस में लेना पड़ेगा, उसके बाद आप ये बातें जो हैं वो फैमिली से शेयर कर सकते हैं। तो you need to be very careful and very sensitive towards taking information regarding any stressful event. And जब भी आप इंटरव्यू स्टार्ट करेंगे तो आपने क्लाइंट को इस चीज़ की प्रोविज़न देनी है कि अगर वो चाहे तो वो आपको उसकी डिटेल ना दे, चाहे एक हिस्सा नहीं बताना चाहता तो वो ना बताए, उसको ये पूरा फ्रीडम आपने देना है। क्यों? क्योंकि पीडीएसडी के दौरान बच्चे इस तरह की चीज़ें, आप उनका जब नॉन वर्बल बिहेवियर देखेंगे तो आपको आइडिया होगा कि they are getting in stress. तो अगर आपको ये लगा कि बच्चा कंफर्टेबल नहीं हो रहा और वो नहीं बताना चाह रहा तो you need to be give him or her space. तो ये चीज़ें आपने जिस वक्त इंटरव्यू कंडक्ट करनी है you need to be careful. Then we know that we always collect the baseline chart ताकि हमें उससे ये पता चल सके कि कौन कौन से टाइम के ऊपर बच्चा uh, जो है वो ये प्रॉब्लम फेस कर रहा है, उसके जो पीडीएसडी के सिम्टम्स हैं वो कब कब आएंगे आते हैं। तो इस तरह की जो ऑब्जर्वेशन है वो पेरेंट्स भी कर सकते हैं, टीचर्स भी कर सकते हैं, बच्चा खुद भी कर सकता है। It depends upon कि आप उस वक्त क्लाइंट की जो सिचुएशन है उसके रेफरेंस में you are asking from which person to do that thing. Okay, यहाँ पर हम एक केस जो है वो अशर का हम शेयर करेंगे। असद और अशर जो थे they were like playing on sixteenth in a lawn, और वहाँ पर अशर की जो यंगर सिस्टर थी वो मौजूद थी। अब हुआ क्या कि जो असद का डॉग था उसने उस बच्ची को बाइट कर लिया ईयर पे और नेक के ऊपर, ठीक है। और उसके बाद हुआ क्या कि जो अशर का बिहेवियर था वो क्या था कि उसने स्क्रीम करना शुरू कर दिया, क्राई करना शुरू कर दिया और वो अपने घर की तरफ भागा। उस दौरान उसका इमोशन जो था वो बहुत ज़्यादा फियरफुल था और थॉट क्या था कि उसने ये सोचा कि इस डॉग है उसने मेरी बहन को काट लिया and it is all happened because of me, ठीक है, क्योंकि मुझे उस बच्ची को यहाँ पर नहीं लेकर आना चाहिए था। और उसे उसका इमोशन क्या था, that was the fearful, और उसकी इंटेंसिटी क्या थी इमोशन की, 95%। उसके बाद क्या हुआ कि जब भी आयशा कमरे में बैठा होता था और वो डॉग की सुनता था कहीं पे कि डॉग बार्क कर रहा है तो वो फौरी तौर पर अपनी जो छोटी बहन थी उसको देखना शुरू कर देता था कि वो कहाँ है, और उसके जहन में थॉट क्या आता था कि माइट बी जो डॉग है वो मेरी बहन को दोबारा काट लेगा। और उस दौरान जो उसका इमोशन था वो एंग्शियस होता था और इंटेंसिटी जो थी वो उसकी 98% होती थी। तो यहाँ पर वी कैन अंडरस्टैंड कि इवेंट क्या हुआ था और उसके बाद हमें ये भी पता चल रहा है कि कौन से क्यूज़ थे जिसकी बेसिस के ऊपर उस बच्चे का स्टार्टलेट रिस्पॉन्स जो है वो आना शुरू हो जाता था। तो इस तरह जब हमारे पास बेसलाइन चार्ट आ जाती है तो उससे हमें हेल्प मिलती है ये अंडरस्टैंड करने में कि कौन से क्यूज़ हैं, किसके बाद बच्चे के अंदर किस किस्म का इमोशन बच्चा एक्सपीरियंस करता है और उसकी थॉट प्रोसेसिंग क्या है। उसकी मदद से हम उसका डायग्नोसिस भी जो है उसमें भी हमें हेल्प मिलती है, एज़ वेल एज़ हमें उसका मैनेजमेंट प्लान डिवाइस करने में और उस प्रॉब्लम के कॉजेज़ को भी अंडरस्टैंड करने में हेल्प जो है वो जनरेट होती है।